हेलो फ्रेंज आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने चानल लीगल हेल्पिन हिंदी में फ्रेंज आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे सुप्रीम कोट के आए एक बड़े फैसले के उपर जिसमें शादी से बाहर संबंद बनाना अब अपराद नहीं रह गया है यानि की IPC की धारा 497 को खतम कर दिया गया है सुप्रीम कोट के इस बड़े फैसले को जानते हैं 10 पॉइंट में सुप्रीम कोट ने अडल्टरी संबंदी कानून धारा 497 को खारिज कर दिया है सुप्रीम कोट ने इस फैसले के बाद अब अडल्टरी अपराद नहीं रह गया है अडल्टरी कानून के अंदर जो सजाद देने का प्रोवीजन किया गया था उसकी सविधानिक वैदिता के मामले में 27 सितंबर 2018 को फैसला सुनाते हुए सुप्रीम कोट ने कहा था कि सविधान के खुबसूरती यही है कि उसमें मेरा मैं और तुम सभी शामिल हों महिलाओं के साथ आसमान विवहार करने वाला कोई भी प्रोवीजन सविधान में नहीं है नियाइमूर्थी मिश्रा, नियाइमूर्थी A.M. खनविलकर, नियाइमूर्थी R.F. नरिमन, नियाइमूर्थी डॉक्टर V.I. चंदरचूर और नियाइमूर्थी इंदू मलहूतरा के पीट ने कहा कि अडल्टरी के सम्बंद में भारतिय दंसहिता की धारा 497 आसा विधान और CRPC की धारा 198 को आसविधानी गोशित करते हैं CRPC की धारा 198-2 ये कहती है कि धारा 497 के तहट किये गए अपराद के मामले में पती ही शिकायत कर सकता है दूसरी खास बात ये कि CGI ने ये कहा कि अब ये कहने का टाइम आ गया है कि पती महिला का मालिक नहीं है ये पूरी तरह से निचिता का मामला है तीसरा पॉइंट ये कि CGI ने ये कहा कि जो व्याभी चार यानि की अडल्टरी है वो कोई अपरादिक काम नहीं है व्याभी चार तलाक लेने का अधार हो सकता है शादी के बाहर संबंद बनाना अपराद नहीं हो सकता चौथा पॉइंट ये कि चीन, जापान और अस्ट्रेलिया देसों में भी व्याभी चार अपराद नहीं माना गया है पांचवा पॉइंट ये कि अडल्टरी अपराद नहीं हो सकता अडल्टरी कानून पूरी तरह से आसाविधानिक है अटवा पॉइंट ये कि सुप्रीम कोट के पांच नियायत हीसों की सविधान पीट ने पूरी तरह से सर्व सम्मति से इस धारा को निरस्ट कर दिया है साथवा पॉइंट ये कि सुप्रीम कोट ने अपने फैसले में कहा कि अडल्टरी अपराद नहीं होगा लेकिन अगर पत्नी अपने जीवन इतिहास में अडल्टरी के कारण खुद खुशी करती है तो सबूत पेश करने के बाद इसमें सबूत के लिए उकसाने का मामला भी चलाया जा सकता है आठ्वा पॉइंट ये कि इसमें महिला की गर्मा सबसे उपर है नौवा पॉइंट ये कि दारा 497 पूरुष को मन माने अधिकार देने वाली है प्रधान नए अधिस ने कहा समानता सविधान का मापदंड है दस्वा पॉइंट ये कि कोट ने ये कहा संभो है कि अडल्टरी खराब शादी का कारण नहीं हो बलकि ये ज़्यादा संभो है कि शादी में आसंतोस होने के कारण ही अडल्टरी किया जाता हो भारती दन सहिता की धारा 497 के अनुसार अगर कोई पूरुष ये जानते हुए भी कि महिला किसी दूसरे व्यक्ति की पत्नी है और उस व्यक्ति की सहमती या फिर मिली भगत के बगैर ही महिला के साथ यौन संभन बनाता है तो वो इस धारा के अंतरगत अपरादी होगा ये बलातकार के अपराद की श्रिणी में नहीं आएगा इस अपराद के लिए पुरुष को 5 साल की कैद और जुर्मा ने दोनों की सजा का प्रोवीजन किया गया था जो कि अब पूरी तरह से खतम कर दिया गया है तो फ्रेंज ये था आज का हमारा वीडियो धरा 497 के निरस्त होने पर सुप्रीम कोड के फैसले के 10 एहम बातों पर उमीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करिए शेयर करिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइम नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिये गए बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करिए तो फ्रेंज आज के लिए इतना ही मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू वेरी मुच